नमस्कार साथियों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। देखिए, आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आज की क्लास में हम Clifford Geertz के बारे में चर्चा करेंगे। हालांकि ये एक ऐसे विचारक हैं जिनके बारे में किताबों में बहुत कम मात्रा में कंटेंट आपको नजर आएगा, फिर भी मेहनत करके आप सभी के लिए मैंने एक अच्छा खासा कंटेंट तैयार किया है और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि Clifford Geertz की अगर आपने आज की क्लास तल्लीन होकर देख ली तो इससे संबंधित कोई भी प्रश्न आए वो आपका गलत नहीं होगा, ठीक है ना। आप एक बार बता दीजिए कि क्या आपको मेरी आवाज़ प्रॉपर तरीके से सुनाई दे रही है, जिसके बाद में हम अपनी क्लास को कंटिन्यू करेंगे। मज़ेदार तरीके से पढ़ाऊंगा मैं आपको प्रत्येक क्लास की तरह, है ना। और जब आप कभी क्लास देखो ना तो तल्लीन होकर देखा करो, भाई समय तो बर्बाद हो रहा है, वैसे भी यूट्यूब पर आप समय व्यतीत कर रहे हो, तो इससे अच्छा कुछ मन से किया करो। और किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आते हैं कि सर क्या ये क्लास नेट के लिए इम्पोर्टेंट है या आरपीएससी के लिए या सेट के लिए। मैं बताना चाहता हूँ कि ये यूनिवर्सल थिंकर है, इनके बिना sociology अधूरी है, ठीक है ना। तो आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, सभी के लिए रामबाण है। अब देखो, मैं क्लास प्रारंभ करता हूं, हम मुद्दे पर आते हैं। साथियों, हमारे समाज शास्त्र समाज शास्त्र में बहुत सारी विचारधाराएं चलती है। जैसे उसमें एक प्रकार्यवाद की विचारधारा हो गई, जिसके बाद में संरचनात्मक प्रकार्यवाद की विचारधारा हो गई, या मार्क्सवादी विचारधारा हो गई, या फिर हम नव मार्क्सवाद की चर्चा करते हैं। अगर हम भारत के संदर्भ में चर्चा करते हैं तो आपके इंडोलॉजी की विचारधारा आ जाती है, ठीक है ना। या हम द्वंद्ववाद की चर्चा करते हैं। इससे पहले की जो हमारी क्लास हुई थी उसमें मैंने आपको क्रिटिकल अप्रोच के बारे में बताया था। क्रिटिकल अप्रोच को हम आलोचनात्मक संप्रदाय के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। तो साथियों, उसी कड़ी में ये जो मिस्टर Clifford Geertz है ना, इनका नाम इंटरपेरेटिव यानी निर्वचनात्मक और व्याख्यात्मक विचारधारा से जुड़ा हुआ है। जैसे हम शास्त्रीय परंपराओं की चर्चा करते हैं तो शास्त्रीय परंपराओं में एक ऑगस्ट काम्टे साहब का नाम आ जाता है, दुर्खिम का नाम आ जाता है, बेवर का नाम आ जाता है, कार्ल मार्क्स का नाम आ जाता है। उसी तरीके से अगर हम संरचनात्मक प्रकार्यवाद की चर्चा करते हैं तो भारत के संदर्भ में एम एन श्रीनिवासन का नाम आ जाएगा, मैकम मेरिट का नाम आ जाएगा, एस सी दुबे का नाम आ जाएगा। अगर हम वेस्टर्न थिंकर की चर्चा करते हैं तो मर्टन उसमें आ जाता है, पार्सन्स उसमें आ जाता है, मेलिनोस्की उसमें आ जाता है, ब्राउन उसमें आ जाता है, ठीक है ना। उसी तरीके से अगर हम क्रिटिकल अप्रोच की चर्चा करते हैं तो साथियों क्रिटिकल अप्रोच में लुई अल्थ्यूजर भी आ जाएगा, आपका हेबरमास भी आ जाएगा, आपका लुकाक्स भी आ जाएगा, आपका हरखाइमर भी आ जाएगा, ठीक है ना। तो उसी कड़ी में अगर आपसे कोई यूं पूछता है कि आपके जो Clifford Geertz साहब हैं ये किस विचारधारा से ताल्लुकात रखते हैं, तो मैं बताना चाहता हूं हर्मेन्यूटिक्स और इंटरपेरेटिव यानी व्याख्यात्मक और निर्वचनात्मक विचारधारा से इनका ताल्लुकात है। अब बात ये निकल कर आती है कि व्याख्यात्मक और निर्वचनात्मक से और कौन से विचारक हैं, तो इसी कड़ी में आपका मीड का नाम आ जाता है, इसी कड़ी में आपका ब्लूमर का नाम आ जाता है, इसी कड़ी में आपका सूट्स का नाम आ जाता है। आपका मीड हो गया, चाहे ब्लूमर हो गया, चाहे आपका सूट्स हो गया, चाहे आपका गॉफमैन हो गया, ये सारे के सारे विचारक किसमें आ जाएंगे, इंटरपेरेटिव थॉट में आ जाएंगे। अब बात ये निकल कर आती है कि ये जो आपकी इंटरपेरेटिव यानी निर्वचनात्मक विचारधारा है, ये एक्चुअल में क्या होती है निर्वचनात्मक विचारधारा। देखिए, निर्वचनात्मक विचारधारा की सबसे पहले बात समाजशास्त्र में मिस्टर मैक्स वेबर साहब करते हैं। मैक्स वेबर साहब ने एक सिद्धांत दिया था, सामाजिक क्रिया का सिद्धांत, ठीक है ना। उसने चार प्रकार की सामाजिक क्रियाएं बताई हैं वेबर ने। सबसे पहले वो रैशनल की बात करता है, फिर जिसके बाद में एवोल्यूटिव की बात करता है, फिर जिसके बाद में अफेक्टिव की बात करता है, जिसके बाद में ट्रेडिशनल की बात करता है। अब वेबर यूं कहता है कि प्रत्येक प्रकार की जो क्रिया है ना, वो क्रिया नहीं होती है। जैसे वो एक एग्जाम्पल भी देता है, दो स्कूटर वाले हैं वो जा रहे हैं, ठीक है ना, आपस में एक दूसरे से वो टकराते हैं और उन दोनों में आपस में ना कोई वाद होता है, ना विवाद होता है, ना प्रतिवाद होता है। क्या ये क्रिया है? नहीं, ये क्रिया नहीं है। साथियों, किसी क्रिया को तब तक क्रिया नहीं कह सकते जब तक कि वो सामने वाले के व्यवहार में परिवर्तन ना कर दे। जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, भारत पाकिस्तान में युद्ध हो रहा था, ठीक है ना, और भारत के बॉर्डर भारत के बॉर्डर पर कुछ सैनिक है जो लड़ाई लड़ रहे थे। तो अचानक क्या होता है कि भारतीय सैनिक है ना, जो उनकी टुकड़ी होती है वो उसकी तरफ भागते हुए दिखाई देते हैं। तो वो जो टुकड़ी वाले सैनिक थे, यानी थोड़े से इधर थे, वो यूं सोचते हैं कि शायद ये डर के भाग रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं होता है। साथियों, वो मदद के लिए भाग रहे होते हैं, उनको कोई ना कोई हेल्प चाहिए। तो ध्यान रखना, किसी भी क्रिया का जब हम सही अर्थ लगाते हैं तो उसे ही हम क्या कहते हैं, इंटरपेरेटिव, यानी उसे ही हम निर्वचनात्मक कहते हैं। जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल भी दिया था, ऑनलाइन क्लास में एक दिन कि सर्दियों के दिन थे। अब सर्दियों के दिनों में सरसों की खेती होती है हमारे इधर। अब सरसों की खेती में एक कीड़ा होता है जो इधर उधर घूमता रहता है। तो एक दिन मैं कहीं जा रहा था तो मेरी आंख में वो कीड़ा चला गया। सामने से एक फीमेल आ रही थी, तो मेरा तो उस कीड़े की वजह से आंख बंद करना हुआ और सामने वाली फीमेल ने कुछ और सोच लिया कि इसका इरादा कुछ और है, इसलिए ये अपनी आंख बंद कर रहा है। तो ये इंटरपेरेटिव नहीं हुई, ये निर्वचनात्मक नहीं हुई, क्योंकि उस महिला ने मेरी क्रिया का सही अर्थ ही नहीं लिया, ठीक है ना। तो आज की जो क्लास है Clifford Geertz साहब की, हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, इस क्लास के बारे में जो थोड़े बहुत कीवर्ड हैं, इन कीवर्डों को मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहली बात तो ये समझ लीजिए कि 1926 में सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया जो यूएस में है, वहां पर इनका जन्म हुआ था और 2006 में इनकी मृत्यु हो गई थी। अब बात ये निकल कर आती है कि इन्होंने जो क्षेत्रीय अध्ययन किया था, फील्ड वर्क किया था, वो कहाँ पर किया था। तो देखिए, बेसिकली इन्होंने जो फील्ड वर्क किया है वो इंडोनेशिया में किया है। इंडोनेशिया में चाहे हम बाली द्वीप की बात करें या इंडोनेशिया के हम सुमात्रा की बात करें, ठीक है ना, या इंडोनेशिया के हम सेलेबस की बात करें या हम मोरक्को की बात करें। कई बार ये पूछा जाता है कि आपके बाली और जावा में किसने अध्ययन किया है, तो ध्यान रखना यहाँ अध्ययन किसने किया था, मिस्टर Clifford Geertz ने किया था, ठीक है। फिर जिसके बाद ये बात निकल कर आती है कि Clifford Geertz को क्यों याद किया जाता है। देखो, एक तो इन्होंने संस्कृति के बारे में बहुत कुछ बताया है, क्योंकि आपको पता है कि संस्कृति मानव का व्यवहार होता है, संस्कृति को हम ट्रांसफर भी कर सकते हैं, संस्कृति विरासत में नहीं मिलती है, संस्कृति में अनुवांशिकता का गुण भी नहीं पाया जाता है, संस्कृति पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होती है। किसी का बोलना संस्कृति हो सकता है, ठीक है ना, किसी का व्यवहार करना संस्कृति हो सकता है, किसी का जो ड्रेसिंग स्टाइल है वो भी अपने आप में संस्कृति हो सकता है। तो आपको पता है कि ये इंटरपेरेटिव विचारधारा से थे, निर्वचनात्मक विचारधारा से थे। तो जहां कहीं निर्वचनात्मक विचारधारा आएगी तो वहां पर तो संस्कृति आनी है। जैसे इन्होंने जब जावा द्वीप का अध्ययन किया था तो वहां पर मुर्गों की लड़ाई होती है। वो लोग क्या करते हैं कि मुर्गों को आपस में लड़ाते हैं। अब वो उनका एक मनोरंजन का साधन भी हो सकता है। तो कई बार क्या होता है, इस खेल का इन्होंने जिक्र किया है। जैसे डेविड हार्डीमैन की चर्चा करते हैं ना, डेविड हार्डीमैन साहब हैं, वो सबाल्टर्न से आते हैं। डेविड हार्डीमैन की एक किताब है द बनियाज। तो डेविड हार्डीमैन एक गांव का अध्ययन करते हैं, गुजरात के खेड़ा ग्राम का अध्ययन किया था, तो वो कहते हैं कि वहां पर देवी आती है, लोगों को क्या करती है, वो चेतना का कार्य करती है। उसी तरीके से ये मुर्गे की लड़ाई का जिक्र करते हैं। ये कहते हैं कि कई बार मुर्गे क्या करते हैं कि आपस में लड़ते लड़ते घायल हो जाते हैं, आपस में एक दूसरे को मार भी देते हैं, लेकिन जो लोग उनको लड़ाते रहते हैं ना, उनको दया वगैरह नहीं आती है। तो ये कहना ये चाह रहे हैं कि मुर्गे की लड़ाई तो एक माध्यम है, मुर्गे की लड़ाई को अगर हम इंटरपेरेटिव तरीके से देखते हैं तो हमें ये पता चलता है कि ये लोग कितने निर्दयी हैं, इन लोगों में दया भाव नहीं है, जीवों के प्रति इनमें दया नहीं है, ठीक है ना। उसी तरीके से ये धार्मिक प्रतीकों की चर्चा करते हैं। ये कहते हैं कि धर्म किस तरीके से लोगों के क्रियाकलापों को प्रभावित करते हैं, धर्म सोचने विचारने का काम करते हैं, धर्म जीवन शैली को निर्धारित करते हैं, धर्म है जो व्यवहार को निर्देशित करते हैं। और उसी तरीके से ये मिस्टर दुर्खिम साहब का भी जिक्र करते हैं। आपको पता है कि दुर्खिम ने ऑस्ट्रेलिया की अरुंटा जनजाति का अध्ययन किया था, तो उन्होंने धर्म को दो भागों में बांटा है, सेक्रेट और प्रोफेन, है ना, पवित्र और साधारण। कई जगह साधारण को अपवित्र भी लिखा हुआ है। तो उसी तरीके से मिस्टर Clifford Geertz है ना, ये भी कहते हैं कि धर्म का ताल्लुकात पवित्र चीजों से है, ठीक है ना। और एक बात और कहते हैं ये धर्म के बारे में, धर्म और संस्कृति के बारे में, कि धर्म और संस्कृति मनुष्य के सावयव से बाहर होती है। जैसे हम सामाजिक तथ्यों की चर्चा करते हैं, सोशल फैक्ट, दुर्खिम ने सामाजिक तथ्यों की दो विशेषता बताई है, बाह्यता और बाध्यता, ठीक है ना। बाध्यता तो इसलिए होती है कि उनका पालन करना जरूरी होता है, और बाह्यता इसलिए होती है कि उनका ताल्लुकात किसी एक व्यक्ति से नहीं होता है। उसी बात का जिक्र ये भाई साहब करते हैं, Clifford Geertz करते हैं। ये कहते हैं कि संस्कृति और जितने भी प्रतीक है ना, ये मनुष्य के सावयव के बाहर की चीजें होती हैं, इनमें प्राणी शास्त्रीय बायोलॉजिकल इफेक्ट नहीं पाया जाता है, ना इनमें अनुवांशिकता पाई जाती है, बल्कि ये क्या होता है, एक सीखा हुआ व्यवहार होता है। तो कुल मिलाकर आज की क्लास का जो सार निकलता है ना, अभी बताऊंगा मैं आपको, वो यही है कि मिस्टर Clifford Geertz साहब है वो साथियों व्याख्यात्मक और निर्वचनात्मक परंपरा से आते हैं, वो संस्कृति का जिक्र करते हैं। जिस तरीके से मेलोनो, मेलिनोस्की ने एक बात कही थी कि संस्कृति का छोटा से छोटा तत्व, यानी छोटा से छोटा भाग संस्कृति का मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। जिस दिन वह मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति करना बंद कर देगा, उस दिन संस्कृति का अस्तित्व है ना वो समाप्त हो जाएगा। उसी तरीके से संस्कृति के प्रकार्यवाद की बात कौन करता है, मिस्टर Clifford Geertz करता है, ठीक है ना। अब मैं आपको बता देता हूं थोड़ा सा, ये देखो, ज्यादा नहीं है, इससे बाहर कुछ जाने वाला भी नहीं है, इससे बाहर आपको कंटेंट मिलेगा भी नहीं, इससे बाहर जो मिलेगा ना वो अनावश्यक मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ये समझ लीजिए कि ये जो मिस्टर Clifford Geertz साहब है ना, इनका जन्म हुआ था 13 अगस्त 1926 को सैन फ्रांसिस्को, जो कहाँ पे है, कैलिफोर्निया में। दूसरा ये है कि 30 अक्टूबर 2006 को मिस्टर Clifford Geertz साहब की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी, है ना। फिर जिसके बाद में सबसे जो इंपॉर्टेंट प्रश्न बनकर तैयार आता है ना कि हम इनको क्यों याद करते हैं, मतलब किस आइडियोलॉजी से ताल्लुकात रखते हैं, तो ध्यान रखना एक तो इनकी व्याख्यात्मक आइडियोलॉजी है ना, और फिर जिसके बाद में एक इनकी निर्वचनात्मक आइडियोलॉजी। जिस प्रकार सिंबॉलिक इंटरैक्शनिज्म की बात मीड करता है, ब्लूमर करता है, प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावाद बोलते हैं इसको हिंदी में, है ना। यानी हमारे सामने कोई प्रतीक दिखाई दिया, स्टिम्युलस हमें दिखाई दिया, तो हम क्या कर लेंगे, तुरंत रेस्पॉन्स कर लेंगे। जैसे कई बार क्या होता है ना कि हम बाजार में जा रहे होते हैं, कुछ खरीदने का हमारा मन नहीं होता है, अचानक कुछ ऐसी वस्तुएं हमें दिखाई देती है, मन अंदर से करता है कि ये मुझे खरीदनी चाहिए, तो प्रतीक हमें दिखा, प्रतीक हमें दिखा तो हमने क्या किया, रेस्पॉन्स किया। तो उसी की बात कौन करते हैं, मिस्टर Clifford Geertz करते हैं। इन्होंने धर्म को प्रतीक कहा है, इन्होंने संस्कृति को प्रतीक कहा है, ठीक है ना। तो व्याख्यात्मक और निर्वचनात्मक विचारधारा के लिए मिस्टर Clifford Geertz को जाना जाता है। जिसके बाद में बाली द्वीप समूह का क्या किया है इन्होंने, क्षेत्रीय अध्ययन किया है। ये बहुत बार इस तरीके से फैक्चुअल प्रश्न बन सकता है। जिसके बाद में मुर्गे की लड़ाई, वहां पर एक खेल है, है ना। जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि इस प्रकार का जो खेल है ना वो सामाजिक परिस्थिति का भी बखान करता है। जैसे मुर्गे की जो लड़ाई होती है ना वो लोगों के मनोरंजन के लिए भी होता है। अब मनोरंजन इस तरीके के कार्य कौन करता है, जो पैसे वाले लोग होंगे वो तो इस तरीके के उलूल जुलूल कार्य करेंगे। भाई आपस में दो जानवरों को लड़ा रहे हैं, दो जानवर लड़ेंगे तो वो मरेंगे भी, लेकिन उन लोगों का मनोरंजन तो हो रहा है। जैसे पहले क्या होता था, राजा महाराजा लोग शिकार करने के लिए जाते थे, अब उन लोगों के लिए तो वो मनोरंजन था, लेकिन शिकार में वो बेजुबान जानवर मारे भी तो जाते थे। तो वो क्या हो गया, वो उनके एक सोशल स्टेटस को दर्शाता है, सामाजिक परिस्थिति को दर्शाता है। तो यहां पर देखिए मिस्टर Clifford Geertz है ना, उसने केवल एक खेल देखा, उसने केवल एक गेम देखा, लेकिन उस गेम के पीछे उन्होंने क्या थॉट तैयार करी, उनकी निर्वचनात्मक समझ किस तरीके से विकसित हुई। उन्होंने कहा कि इस तरीके का खेल यहाँ के लोगों की क्रूरता को दर्शाता है, यहाँ के लोगों की बहादुरी को दर्शाता है, यहाँ के लोगों की लड़ाकू प्रवृत्ति को दर्शाता है और यहाँ के लोगों के सोशल स्टेटस को दर्शाता है। यही क्या होता है, इसे ही हम निर्वचनात्मक यानी इंटरपेरेटिव कहते हैं, ठीक है ना। फिर जिसके बाद में बहुत बड़े विद्वान भी थे। हार्वर्ड विश्वविद्यालय से ह्यूमन रिलेशन में इन भाई साहब ने अपना पीएचडी किया था, है ना। इस तरीके के प्रश्न पूछ लिया था, अभी दुर्खिम का पूछ लिया था, the division of labour in society, शायद 1893, अठारह सौ तिरानवे में समाज में श्रम विभाजन पर दुर्खिम ने क्या की थी, अपनी पीएचडी की थी। ये नेट में आया हुआ प्रश्न, ठीक है। फिर जिसके बाद में अगर हम इनके अध्ययन क्षेत्र की चर्चा करते हैं, जैसे अरुंटा जनजाति का अध्ययन दुर्खिम भाई साहब ने किया था, उसी तरीके से इंडोनेशिया के जावा का अध्ययन किया था इन्होंने, ठीक है ना। और इंडोनेशिया में बाली है, बाली का अध्ययन भी किया था, सेलेबस का भी किया था, सुमात्रा और मोरक्का का भी अध्ययन किसने किया है, मिस्टर Clifford Geertz ने किया है। फिर जिसके बाद में संस्कृति व्यवस्थाओं का अध्ययन सामाजिक यथार्थ, यानी संस्कृति क्या है, ठीक है ना। तो संस्कृति समाज की यथार्थता, यानी जो रियलिस्टिक है ना समाज की, उसको बताने का काम करता है। नातेदारी अपने आप में एक संस्कृति हो सकती है। Kinship organisation in India, Bharat में नातेदारी संगठन। नातेदारी क्या होता है? नातेदारी एक तरीके से व्यवहार करने के तरीके हो सकते हैं। जैसे नातेदारी की कुछ प्रणालियां बता रखी है, मातुल्य नातेदारी की प्रणाली हो गई, परिहास हो गया, परिहार हो गया, है ना। उसी तरीके से अलग-अलग संस्कृति की अलग-अलग नातेदारियां होती है, अलग-अलग उनकी जीवन विधियां होती है, अलग-अलग क्या होता है, शक्ति का वितरण होता है। साथियों, इनकी एक निबंध था मिस्टर Clifford Geertz का, और जिसका नाम था थिक डिस्क्रिप्शन, ठीक है ना। ये प्रश्न पूछा गया है। थिक डिस्क्रिप्शन के अंतर्गत ये संस्कृति की छतरी अवधारणा बनाने पर बल देते हैं। छतरी अवधारणा क्या होती है? जैसे कई बार क्या होता है ना कि बारिश आ जाती है, बारिश आ गई तो सारे लोगों ने अपनी अपनी अलग-अलग छतरी को खोल लिया, ठीक है ना। कोई अपनी छतरी को लेकर इधर खड़ा हुआ है, कोई सामने खड़ा हुआ है, कोई इधर खड़ा हुआ है। तो यहाँ पर Clifford Geertz एक बात कहते हैं कि संस्कृति की छतरी अवधारणा बनाने की आवश्यकता है, मतलब उसका अर्थ एक निकलना चाहिए। कई बार क्या होता है ना कि कुछ एक ऐसी क्रिया होती है, अब उसका मतलब कहीं दूसरा होता है तो कहीं दूसरा होता है। जैसे अफ्रीका की एक जनजाति है, मसाई जनजाति है ना, वहां पर क्या होता है कि कोई रिश्तेदार वगैरह आते हैं ना, दामाद वगैरह आते हैं, तो वो लोग थूकने का काम करते हैं। अब उन लोगों का थूकना एक अच्छा माना जाता है। अब मान लो कोई नया नया दामाद आया, उसके ऊपर उसकी शाली वगैरह शलज वगैरह ने थूका नहीं तो उसका अपमान हो जाए, वो सोचेगा कि मेरे ऊपर थूका ही नहीं है, जबकि हमारे यहाँ पर थूकना बहुत घटिया काम आता है, है ना।
उसको बिल्कुल गलत दृष्टि से देखा जाता है। लेकिन Clifford Geertz यूं कहता है कि संस्कृति की कोई भी क्रिया हो गई या संस्कृति का कोई भी व्यवहार हो गया, उसकी क्या होनी चाहिए, क्षत्रिय अवधारणा होनी चाहिए, मतलब उसका अर्थ एक जैसा निकलना चाहिए। उससे क्या होगा कि समझने में आसानी होगी, ठीक है ना। और जिसके बाद में संस्कृति के अनिवार्यता, जैसे मैंने अभी आपसे कहा ना, मिस्टर मेलिनोस्की संस्कृति के प्रकार्यवाद की चर्चा करते हैं। मेलिनोस्की कहता है कि संस्कृति का होना जरूरी है क्योंकि ये मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। उसी बात का समर्थन मिस्टर Clifford Geertz ने कहा है कि संस्कृति है तो मनुष्य जिंदा है, संस्कृति है तो समाज जिंदा है, संस्कृति है तो आपस में व्यवहार जिंदे हैं। इसकी बात कौन करता है, मिस्टर Clifford Geertz करता है, ठीक है ना। और अगर हम धर्म की चर्चा करते हैं तो धर्म का इन्होंने वर्गीकरण किया है धार्मिक प्रतीकों का, वो इमाइल दुर्खिम की तरह ही किया है, पवित्रता और अपवित्रता, ठीक है ना। जितनी भी पवित्र चीजें होती हैं वो धार्मिक होती है, जितनी भी अपवित्र चीजें होती हैं वो धार्मिक नहीं होती है, है ना। फिर जिसके बाद में धर्म प्रतीकों की एक व्यवस्था होती है, बहुत सारे प्रतीक हो सकते हैं धर्म में, पूजा पाठ के तरीके हो सकते हैं, ठीक है ना, उनके धार्मिक उत्सव हो सकते हैं, धार्मिक मंत्रोच्चारण हो सकते हैं, धार्मिक क्रियाकलाप हो सकते हैं। इसलिए धर्म क्या होता है, प्रतीकों की एक व्यवस्था होती है जो क्या करती है, मानव व्यवहार को नियंत्रित करती है। मतलब मेनली ये उसको समझने पर बल देते हैं। ये जब इंडोनेशिया जाते हैं, जावा वहां का जो द्वीप है वहां पे जाते हैं, बाली में जाते हैं, सुमात्रा में जाते हैं, मोरक्को में जाते हैं, तो वहां इस तरीके के वो क्रियाकलाप देखते हैं कि यहाँ पर ये धार्मिक क्रियाकलाप हो रहे हैं तो ये क्यों हो रहे हैं, क्या ये योगों लोगों में यूनिटी लाते हैं? बिल्कुल लोगों में यूनिटी लाते हैं। ये देखते हैं कि एक जगह लोग इकट्ठा हो रहे हैं, एक जगह लोग इकट्ठा हो रहे हैं, अपने लोक देव लोक देवी देवता की ये पूजा कर रहे हैं। सारे के सारे लोग जब एक जगह इकट्ठा हो रहे हैं, उस लोक देवी देवता की वो पूजा कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उसमें यूनिटी भी आती है, ठीक है ना। तो ये लोगों की इच्छाएं और प्रेरणाओं का काम करते हैं धार्मिक प्रतीक। जिसके बाद में संस्कृति प्रतीकों की एक व्यवस्था या संकुल है, प्रत्येक संस्कृति में अलग अलग प्रतीक हो सकते हैं, ठीक है ना। जिसके बाद में एक बात और कहते हैं कि सांस्कृतिक प्रतिमान क्या होते हैं, बाह्य स्रोत होते हैं। यानी जिस तरीके से अभी मैंने आपसे कहा ना कि दुर्खिम है जो सामाजिक तथ्यों में बाह्यता और बाध्यता की बात करता है, उसी तरीके से मिस्टर Clifford Geertz है ना, वो क्या कहता है कि सांस्कृतिक प्रतिमान क्या होते हैं, मनुष्य के बाहर के होते हैं। अगर मैं अपनी तरफ से कोई सांस्कृतिक प्रतिमान अप्लाई करना चाहूँ तो वो सांस्कृतिक प्रतिमान अप्लाई नहीं हो सकते। जैसे मैं अपने गांव वालों से ये कहूंगा कि आप लोगों को इस तरीके का व्यवहार करना है तो मेरी बात क्यों मानेंगे वो लोग। दीपावली का त्यौहार मनाया जाता है, दशहरे का त्यौहार मनाया जाता है, रक्षाबंधन भी मनाया जाता है, ठीक है ना। अगर मैं ये कहूं कि आपको ये बंद करना है, कौन मानेगा भाई। इसलिए क्या होते हैं, ये मनुष्य के सावयव के बाहर की चीजें होती है, किसी एक सिंगुलर पर्सन का इन पर कंट्रोल नहीं होता है, ठीक है ना। ये सामूहिक क्रियाकलाप पर क्या होते हैं, आधारित होते हैं। फिर जिसके बाद में इनकी कुछ एक किताबें हैं, हम ये किताबें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आपसे पूछी जा सकती है। जैसे 1960 में इन्होंने एक किताब लिखी थी द रिलीजन ऑफ जावा, है ना, जो इंडोनेशिया में है, यानी जावा का धर्म, ठीक है ना, और वहां के धार्मिक क्रियाकलाप और धार्मिक प्रतीक, ये 1960 में लिखी थी। जिसके बाद में इनकी दूसरी किताब है इस्लाम ऑब्जर्व्ड, ये 1968 में लिखी थी। जिसके बाद में इनकी अगली किताब है लोकल नॉलेज, ये 1966 में लिखी थी। फिर द इंटरप्रिटेशन ऑफ कल्चर, ये 1973 में लिखी थी। The religion as a culture system, ये भी किसकी है, मिस्टर Clifford Geertz की है। अब एक बार मैं आपको ब्रीफ में बता देता हूं, ठीक है ना। देखिए इससे बाहर तो कुछ है नहीं। आज हमने Clifford Geertz के बारे में चर्चा करी। बेसिकली ये जो आपका Clifford Geertz है ना, ये किस आइडियोलॉजी से ताल्लुकात रखता है, तो एक प्रश्न तो यही बनकर तैयार हो जाता है कि हम Clifford Geertz को याद करें तो क्यों याद करें। Clifford Geertz हालांकि एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे, मानव शास्त्री। एक दिन मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, दृष्टि आईएएस का इंटरव्यू था, और एक प्रतिभागी से प्रश्न पूछा गया, what is different between anthropology and sociology. तो वो इतने बेहतर ढंग से नहीं बता पाई, है ना। सीधा सा सवाल था, जो मानव का अध्ययन करता है वो एंथ्रोपोलॉजी होता है, जो समाज का अध्ययन करता है वो sociology होता है, है ना। तो ये जितने भी, चाहे हम ब्लूमर की बात करें, चाहे हम मीड की बात करें, चाहे हम गॉफमैन की बात करें, चाहे हम हेराल्ड गॉर्फिंकल की बात करें, चाहे हम अल्फ्रेड शुट्ज की बात करें, चाहे हम कार्ल मैनहिम की बात करें, चाहे हम Clifford Geertz की बात करें, ये साथियों मानव व्यवहार, मानव के क्रियाओं की बात करता है। ये कहता है कि मानव कोई क्रिया करेगा ना तो वो क्यों क्रिया करेगा। अब जैसे मान लेते हैं कि कहीं मैं रिसर्च करने के लिए जाता हूं, ठीक है, और रास्ते में मुझे कोई मंदिर दिखाई देता है। अब हालांकि मेरे मन में कोई धार्मिक विचार नहीं चल रहे थे, इधर उधर की बातें चल रही थी, लेकिन जैसे ही मंदिर मुझे दिखाई देता है मैंने उसको नमस्कार किया, उसको ढोक दिया। तो मैंने ढोक दिया तो क्यों दिया, मतलब इसके पीछे ऐसा कौन सा व्यवहार था, इसके पीछे ऐसी कौन सी थॉट थी, इसके निर्वाचनात्मक की बात कौन करता है, मिस्टर Clifford Geertz करता है। यानी ये मानव के व्यवहारों को देखकर साथियों समझ विकसित करने की बात करता है। जैसे कुछ लोग क्या करते हैं ना कि आ, कई लोग बहुत ज्यादा रूढ़िवादी होते हैं, ठीक है ना। अब वो रूढ़िवादी है तो वो क्यों है, उसके पीछे क्या कारण है? हो सकता है कि शिक्षा का अभाव हो सकता है, या ऐसा भी हो सकता है कि अभी आधुनिकता से उनका संपर्क ना हुआ हो, ऐसा भी हो सकता है कि वो अभी टेक्नोलॉजी के संपर्क में ना आए हुए हो, है ना? तो इस प्रकार के कौन से कारक हैं, इनको जानने के लिए वो क्या करता है, उनकी क्रियाओं का अध्ययन करता है। तो ये व्याख्यात्मक और निर्वचनात्मक विचारधारा से आते हैं, ठीक है ना। ये प्रतीकों की बात करते हैं, ये संस्कृति की बात करते हैं, ये धर्म की बात करते हैं। जावा, सुमात्रा, बाली, मोरक्को का इन्होंने अध्ययन किया था, है ना। और जिसके बाद में ये ब्लूमर के समानार्थी हैं, मीड के समानार्थी है, गॉफमैन के समानार्थी हैं। गॉफमैन जो ड्रामेटोलॉजी की बात करता है, गॉफमैन अभिनय शास्त्र की बात करता है। गॉफमैन ने दो मंच बताए, एक तो बैक की बात करता है, एक फ्रंट की बात करता है। यानी जो फ्रंट होता है वो दर्शकों के लिए अवलोकनीय व्यवहार होता है, बैक होता है वो हमें दिखाई नहीं देता है, ठीक है ना। ये आपका Clifford Geertz कंप्लीट हो गया। अब आपका कोई भी क्वेश्चंस है तो आप मेरे से पूछ लीजिए, ठीक है। देख लेता हूँ, आपके कमेंट्स ले लेता हूँ। सर मुझे आपकी क्लास लेनी है, ये जो स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहे हैं आप इन पे कॉल कर कॉल करके हमारी क्लास ज्वाइन कर सकते हो। सर आपका पढ़ाया हुआ 90% फंसा है पेपर में, sociology स्टेट बिहार। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। सर ये पीजीटी में हेल्प करेगा क्या? बिल्कुल करेगा पीजीटी में। सर क्लास रेगुलर लिया करिए, कम से कम हमारी रेगुलरिटी बनी रहे। देखिए समय होता है तो मैं क्लास दे देता हूँ, और समय नहीं होता है तो फिर आप लोगों से दूरी बनानी पड़ती है। बाकी पढ़ने और पढ़ाने में तो मुझे भी मजा आता है, ठीक है। चलो साहब अब मैं रखता हूँ। आपका कोई भी क्वेश्चन है ना वो आप कमेंट्स कर देना भले ही बाद में, तो मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा अगर वो काम का सवाल हुआ तो। कई बार क्या होता है ना, बिना काम के भी खूब आते हैं। रखते हैं, मेरी शुभकामनाएं हैं, अच्छे से मेहनत करो, माँ शारदा आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करें। Thank you.